नम्सकार आदाब सत्स्रियकाल, मैं हां सर्बजीत सेंग, हाजिर हां प्रोग्राम लेके किताब बांदे पन्ने, आज तुसी सुनोंगे बलराज साहनी दी लिखी होई किताब, मेरी फिल्मी आत्म कथा दा तीसरा पाग सबतों पहला फिल्मी अनुभाव मैंनू सतां अठां सालां दी उमर विच होया सी, रावलपिंडी शैर विच पलेग दा खत्रा उठपया सी, मेरी माने कार विचे एक चूहा टापदा वेख्या, उससे दिन वो बच्चेया नू नाल लायके पेरे चली गई, जो सानिया दा प जो या, राव भी जाने, मेरी माने सानू सरीर क तौरते तां सुरख्यत कर लेया, पर मानसिक तौरते बड़े संगीन खत्रयां विचता कदेता, पेरा नानू तां शैर सी, पर वातावरन निरापुरा पेंडू सी, आज कल दे पेंडू वातावरन दा अंग्रेजां विले दे वातावरन नाल, कोई मुकाबला नहीं, बेशा कोस्विले चीजां सस्तियां सन, आर्थक निस्चिंततावी वदेरे सी, पर पुलिस ते अफसरी दह्षत हद्दां टापदी सी, मनुखनाल केवल सलूक ही पशुवाला नहीं सी किता जान्दा, बलके उन्नू पशुबना शेय दिती जान्दी सी, शरीफानलाई इजटनाल चाटलंग ओना दिन बदेन मुश्कल होंदा जार्या सी, जेडे इस परबिर्ती दा विरोध कर सकदे सान, ओत्तान दौलत दे लालच वेच, रावलपिंडी ते लहोर वर्गे, वड़े शेरानू नाठ जान दे मौकेयां पाल वेच रहन दे सान, गिरावट दा पर्चम दिनों दिन बुलांद होंदा जार्या सी, उन्नीसो संताली वेच पंजाबियां ने तीमिया विरोध जिस वहशत दा सबूत दिता, उस दी त्यारी दा मुड दूर दर्शी अंग्रेज सरकार ने ओधूं तुम बनना एक मैदान वेच कनातां लाके बनाया गया सी, छात तो तो खुली, इसलई शो रात नू तार्यां हेट होंदे सान, परदेदे लागे एक उच्चे मचान उपर बुलारा खडा रेंदा, फिल्मा बोल दियां नहीं सान, बनके भी वलेतों ओंदियां सान, बुलारा ओना दी क जहानी नाल-नाल ब्यान करदा जान्दा सी, सारा स्कूल शो विखन जा रहा सी, मास्टर अते हैड मास्टर वी, अते साधे देस विच मास्टरानू इखलाकी फृष्ते मनन अते पेड़ानू पेड़िये दा असान शिकार बना देन दी प्रमपरा बड़ी पुरानी है, माने खुशी नाल मैंनू ते मेरे निक्के वीरनू जान दी इजाज़त दे देती, स्कूल वाले आनू शो अधी टिक्ट उते वखाया जाना सी, एवी ता उस दिन रोया अते गुणकारी होन दा ही सबूत सी, मैं पंजताली वरे पहला दी गल कर रहा हैं, उस फिल्म दी कहानी ब अते बुलारा बोलदा सी, साहिबान ख्याल रखिये, ये नंगी नहीं है, अब इसने जादूई पशाक पहन ली है, इसकी मदद से ये कहीं भी जा सकती है, ये सब को देख सकती है, मगर इसको कोई नहीं देख सकता। जा कोई चमुटनी पुशाक पहना देंदे ओनगे, ना ता साड़े हैड मास्टर, ते ना ही उपस्थित शरीफां विच्चों किसे हो और ने एस अशलीलता दा विरोध कीता, और तान उसने में लेके जान दा ओधू रिवाज नहीं सी, एमें रोला गोला पाके आपना जाद क्यों खराब किता जाए, बुलारे ने कैजो दिता क्यों नंगी नहीं, बच्चे सरल जीव होंदे हन, उनना अवश बुलारे दी गालोते यकीन कर लिया होएगा, इस तरह अखला की सट वज्जन दी कोई खास संभावना ना रही, फिर अपना मजा क्यों खराब किता जाए, मुम्किन है किसे व्यक्ति नू उठके विरोध करन्दा ख्याल आया वी होवे, पर आले दुआले सबना नू पापदा हिस्सेदार बनेया वेख के, ओ भी खामोश ही रह गया होएगा, जिमें ब्लैक ना करना चौंदे होएवी, कई फिल्मकार ब्लैक कर दे हन, जिम पंजाबियां ले, ओ विशेश तौरते इखलाकी कमजोरी दा कारण बनेया है, मैंनू ने याद, उस वेले मेरे अंदर कोई लिंग पाव जागरत होया सी जा नहीं, पर मस फुटन दे दिन बहुत दूर नहीं सन, अते बाल गुंदेया सार, उस तीमी दिया नंगीया शाति दे कलोज अप, मेरे लई लिंग वाशना दा एक लज़त परया सामान बन गए, इस नाल मेरी सरीर कते मान से कहानी किनी होई, मैं नहीं कह सक्दा, पर लाब कोई नहीं होया, इनना मैं जरूर कह सक्दा है, दो-चार दिन मगरों मैं एस तों भी गिरे होई दरजे दी एक फि परदे उत्ते चल दियां तस्वीरां सानू चंगी तरह दिखाई दें दियां सान, शो शुरू हुन दियां सार, पहली ही चाकी वेच, एक मर्द ते एक औरत, कुत्यां वर्गी निरलजता नाल, आते हूब हूँ उसे तरह पोग वेच जोट पै, मेरे लई ए बड़ा ही प् क्यों की कर रहे हैं, मैं जोर जोर दी चीक उठया, आते नौकर नू, जो मैं थों उपर वाली शाकते चड़े ओया सी, पैरों फड़ के हेठा तरीकन लग पया, पहला था उसने मैंनू चोप रहां दी डांट देती, पर जदो मैं किसे ही ले चोपना होया, ता ओ बे दिली जही नाल हेठा लेनोते मजबूर हो गया, उस वेले उस दरिश नाल मैंनू केवल किरना ओई सी, पर जियों जो मैं बालग होंदा गया, किरना वेच आकर्शन दावी मिश्रन होंदा गया, मैंनू अफसो सो उन लग पेंदा, मैं क्यों रसो येदा स्वाद खराब कीता, खो मैं कह सकदा सां के इस तरी नू केवल पुर्ष दे काम पोख मिटाऊ पदार्थ रूप वेच वेखन दी सिख्या, मैंनू बड़ी प्रबलता नाल दित्ती जा चुकी सी, आज दे जमाने वेच पिंडा वेच अजही दलेरी नाल, नगन फिल्मा, जो खुफिया अते गैर कन नूनी तो औरते बार्दे देशां वेचों ध्रामद कीतियां जान दिया हान, विखोना संभव नहीं, पर आजवी पिंडा दे निर्दोश अते सरल लोकानों कई तरीक्या नाल, शहरी लिंग गिरावट दा शिकार बना के खराब कीता जान दा है, इस दा मूल कारण सिख्य यत वर्गदा अंगरेजां दी चालू कीती पिंडा वल्लों उपराम रहन दी निंद नीक निती उपर अजे वी अमल करी जाना है, जे चंगे विचारां वाले शैरी लोक पिंडा नाल आपना मेल मिला आप काईम रखन, ता लुच्चे शैरी अनसर नू बे तड़क होके प नगार खाने वेच तूती दी वाज पला कौन सुनदा है, उस पिच्छों कई वरे मैं हो और कोई फिलम ना वेखी, रावल पिंडी शैर वेच ओधों कोई सनेमाई नहीं सी, ज्यादा रिवाज थेटरां दा सी, मेरे स्कूल दे साथी इना थेटरां दे, बहुत दिल पर मेरे पिताजी कट्टड आरिया समाजी सान, अते मैं मी उन्ना दी आग्यादा उलंगन करन बारे कदे सोच नहीं साँ साकदा, ए मेरे जीवन दा बड़ा तरमाकल योग सी, मैंन्नू सुपने वी प्रमातमादे आउंदे आउंदे सान, एक सुपने वेच, मैं पगवा आ अचानक एक दिन खबर उड़ी के सारी जमात सने मास्टर अते हेड मास्टर शैर वेच पहला सिनेमा रोज खुलन दे समारो वेच शामल होन जा रही है, अते फिलम भी रूपर्ट आफ हैंडजा विखाई जावेगी, जो साड़े कोर्स वेच लगी होई सी, किन्ने चलाक उ बुहे उपर तके मार रहा सी, बुहा खुलन के ना, ओ फैसला करनो असमरत सन, अखीर ओना हेड मास्टर नो कर बुला के पुछया, मैंवी आपनी किस्मत दा फैसला सुनन लई, दोना बजुर्गां दे वारता लाप दा गवा बनेया, हेड मास्टर ने कहा, इनने पुराण आए ख्यालना वाले ना बनो लाला जी, फिल्मा केवल मन रंजनली नी बनाईया जान दिया, ओ ता एक कला हे, ओना विच्चों सिख्या भी मिल दिये, नाले ए फिल्म ता स्कूल दे कूर्स वेच लगी कताव दे अधारते बनाई गई गई है, पला एस तों की एक लाकी बच्चेयां लई एस से करके ता टिकट अद्दा कर देता गया है, शैर दे सारे स्कूलां दे दस्वी जमाद दे मुंडे जा रहे हैं, नुकसान ता ना जानवेच हो सकता जे, जानवेच नहीं, पिता जी ने इजाज़त दे देती, अजहा सामारो कदे किसे नहीं सी वेख जो उस देन रोज सिनेमा दे उदगाटन समे वापरया, अंगरेज डिप्टी कमिशनर अते कितने राय साहब ते खान साहब विपदारे सन, सिनेमे दे मालकनू होर की चाईदा सी, पर फिलम दे विद्याक पाखतों सानू उका कोई लाब ना पहुंचेया, क्यूंके जो कहा पर दे उते वेखी, ओ नावल दे पलाट नालों बहुत पेन सी, हाँ, एक गाल ने अवश परबावत कीता, ओ ए के एको शकल दे दो आदमी बार बार नाइकादियां चुमियां लेंदे सन, अवश हेड मास्टर साहब नू वी ए गल इतराज योग महसूस होई होगी, क्यू जी नू ए आख के कायल करीदा सी, के ओ एक उत्तम दर्जेदे एक लाकी नावल उपर अदारता है, जे फेर भी इजाजत ना मिल दी, ता चोरी जानदा भी हॉली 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 होंसला होन लग पया, रोज सिनेमा शैर विच सी, मगरों उस विच आम तौरते हिंदोस्तानी फ फिल्मा दा मेरे उपर विशेश असर पया, उनना विचों एक सी हीर रांजा, एस फिल्म वेच कहानी दे किरदाराने मैंनू उनना परभावत नहीं कीता, जितना द्रखत हेठा बैटके, लंगोजे वजा आके, पेंड दे एकत्तरित लोकानू हीर सुनान वाले किसा गोणे फिल्म खामोश सी, पर किसा गोवाली परस्थिती दा आपना ही एक जादूई संगीत सी, जिसनू याद करके बार बार मेरे गलेडू पा रांदे सन, एक होर फिल्म सी अनार कली, इस विच सलोचना उर्फ रुबी मेर्स दी अपूरब सुन्दरता दा मेरे उपर लोडे दा असर पया, अखीर ली चाकी सी, अनार कली दा सारा सरीर दिवार विच चिनया जा चुक्या है, केवल चेरा खुला रह गया है, इटा विच किर्या आखरा दा मसूम सुन्दर मजलूम चेहरा, अकबर आखरी एट जडन दा होकम सुनौन तों पहला, किना चेर सोचा विच अरे नाल पोच दिता जान्दा है, इस तों वड़ा जुलम दुनिया वेच होर की ओ सागदा सी, मैं किनिया राता सौना सकया, गर्मिया दे दिन सान, असी उपर कोठे ते सौन्दे अंदे सा, सारी सारी रात मेरे देल वेच चीस सां ते कुरलाहटा उठदिया रह दिया, अ अरते विचारी नू बड़ी बे दर्दीनाल मार देता गया सी, मैं किसे हाल यकीन करन लई त्यार नहीं सा, कि सुलोचना दे चेरे उत्ते सच मुच एट नहीं सी तरी गई, ओ निरोल एक सिनेमा ट्रेक सी, शायद जे उस विले कोई मैंनू ओ ट्रेक समझा उन लाग पेंद ता मैं ओदे मूँ ते तफा कड मार दा, मेरे लई अनार कली सच मुच मर गई सी, सुलोचना मर गई सी, मेरी धुनिया तारीख हो हो गई सी, पर सुलोचना होन वी जिवनती जाग दी है, अते कई फिल्मा विच मेरे नल काम भी खर चुकी है, जदों वी मैं उसनू अपने उस अलड़ पने दे पागल पन भरे दस दा हां, ओ हास चड़ दी है, अज मैं आप फिल्मी कला कार हां, अते उस दे हास चड़न दा कारण पूरी तरह समझ दा हां, पर फेर वी जी चंदा है, किसे ना किसे तरह, उसनू समझा सकां के मेरा ओ पागल पन कोई मजाक नहीं, ओ सच मुच मेरे जीवन दा पहला प्यार सी, हकीकत फिल्म दी शूटिंग लई असी जीपां विच कश्मीरों लदाख जा रहे सां, एक रात दरास नामक स्थान ते पड़ा पया, फोज दे करनयाल ने सानू सतिकार नाल मैस दी अमार्त विच ठहराया, नहा तो के असी बैठक विच एकत्तर होए, यूनट दे सारे फोजी अपसर बड़े चानाल सानू मिलन आये सान, क्यून आउंदे, सादे नालतर मिंदर सी, अते प्रिया, अते इंदरानी मुखरजी वर्गियां सुन्दर एक ट्रसावी सान, गल्ना करदे करदे अद खड कर नयाल दी नजर एक कोन उसनू पशान लया, अपनी जवानी दे दिना दी प्यारी अदा कारानू, अते फेर उस दी जो दशा होई, ब्यान नहीं कीती जा सकदी, उस शाम बाकी दे असी सारे कलाकार सिफरों के रह गये, सलोचना पल चट लई, फेर उसे तलिसमी सिंगासंते बिराजमान होई, जिस दा मैं 14 साल दी उम्रे शिकार होया सा, जेडे विद्वान फिलमा दा ना सुन दें ही, नफरत नाल नाक पौँचडा आलें देहन, उननानू सिनेम में दे अमोड अते व्यापक असरां उपर संजीदगी नाल गौर करना चाहिदा है, दोस्तों तुसी सुन रहे सी, बलराज सानी दी लिखी होई किताब मेरी फिलमी आतम कथा दा तीसरा पाग अज एनाही रब राखा